So hello everyone, once again very welcome back to video. Finally यार JEE Mains second attempt and BE BTech के लिए आप सभी का एग्जाम ओवर हो चुका है 9 अप्रैल आज। एंड लेकिन B Arch and B planning वालों का एग्जाम जो है, जैसे कि आप सभी को पता होना चाहिए कि 12 अप्रैल को लास्ट एग्जाम है। बीई बीटेक वालों का आज एग्जाम ओवर हो, हो गया है ना। जो भी स्टूडेंट्स का बीई बीटेक वालों का पेपर हो गया, सबसे बिगेस्ट डाउट कि भैया हमारा जो है प्रोविजनल Answer Key कब आएगा, है ना, हमारा जो है Response Sheet कब डाउनलोड हो पाएगा, है ना। उसके बाद फिर आप सभी का जो है final Answer Key आपका कब आएगा एंड फाइनली result आप सभी का कब आएगा, है ना। तो Result डेट ये सब के बारे में पूरा जो है इन्फॉर्मेशन हम लोग देने वाले हैं। इससे पहले चैनल पे नए हो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड सबसे एक बिगेस्ट डाउट कि भैया Bonus Marks हमें कितना मिलेगा, है ना। Bonus Marks आखिरकार मिलेगा भी या फिर नहीं मिलेगा, Bonus Marks मिलने का क्या क्राइटेरिया होता है, क्या सभी स्टूडेंट को Bonus Marks मिलेगा फिर सिर्फ उसी स्टूडेंट को मिलेगा जो कि अगर जो Bonus Marks मिलता है तो उस उस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट किए हुए हो तभी मिलेगा फिर नहीं मिलेगा, क्या कुछ क्राइटेरिया होता है, इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं ना। इससे पहले यार जो भी Counselling गाइडेंस के लिए बोल रहे थे कि भैया Counselling गाइडेंस कब लॉन्च करोगे, फाइनली मैंने यार अपना Counselling गाइडेंस लॉन्च कर दिया है। सिंपली से आप लोग को लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप देख सकते हो क्या क्या सपोर्ट आपको मिल रहा होगा। Full support टिल JoSAA के लास्ट राउंड तक, यानी कि राउंड वन से लेकर के आपका राउंड सिक्स तक आपका काउंसलिंग होता है, तो राउंड सिक्स तक आपको हर एक सपोर्ट मिलेगा। चॉइस फिलिंग कॉलेजेस पीडीएफ का लिस्ट मिलेगा, you will get आपके रैंक के बेसिस पे जो सबसे टॉप से टॉप कॉलेज है वो आपको मिल रहा होगा। इस तरीके से आपको चॉइस फिलिंग करवाऊंगा कि लाइव सेशन में लूंगा आपको सारा प्रोसेस बताने के लिए के लिए कि क्या किस तरीके से चॉइस फिलिंग होती है। मेरा पर्सनल कॉलिंग नंबर आपके पास रहेगा, एक पर्सनल व्हाट्सएप ग्रुप में आपको ऐड किया जाएगा। आपको सर्टिफिकेट से रिलेटेड कोई डाउट है, स्कॉलरशिप से रिलेटेड कोई भी डाउट है, अपना सारा डाउट पूछ सकते हो, है ना। सिंपली से अभी सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड स्टूडेंट के लिए इसका जो है price only nineteen nine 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 यानी कि थाउजेंड रुपीज रखा गया है। जैसे ही हंड्रेड स्टूडेंट्स इस Counselling गाइडेंस में इनरोल कर लेंगे, इसका प्राइस जो है आपका फोर्टीन नाइनटी नाइन आपका कर दिया जाएगा, है ना, यानी कि फिफ्टीन हंड्रेड कर दिया जाएगा। तो इसीलिए आप लोग जितना जल्दी से जल्दी हो सके इनरोल कर सकते हो। Simply name, email ID, phone number, WhatsApp number link description में दिया गया है, आप लोग इसमें जो है ज्वाइन कर लेना, इनरोल कर लेना, है ना, ताकि आप सभी का अच्छे से चॉइस फिलिंग हो सके। सबसे पहले बात करते हैं पिछले सालों के, देखो दो तीन सालों के डेटा की बात करें, आपका जिस दिन लास्ट डेट एग्जाम होता है, लास्ट डेट यानी कि बारह अप्रैल को आप सभी का एग्जाम है, उसके दो से तीन दिनों के अंदर आप सभी का प्रोविजनल Answer Key एंड आप सभी का Response Sheet डाउनलोड हो जाएगा। Response Sheet में क्या रहता है कि आपने जो जो क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करा हुआ है, जो जो क्वेश्चंस को छोड़ा हुआ है, कौन सा क्वेश्चन का कौन सा आंसर दिया हुआ है, वो सारा इस Response Sheet में रहता है, जिसके बेसिस पे आपको अगर जो अभी नहीं लग रहा है ना, नहीं समझ में आ रहा कि पता नहीं मेरा कितना क्वेश्चन गलत गया सही गया, आपको ये जो है डाउनलोड करना बहुत जरूरी है। डाउनलोड करने का सिर्फ चौबीस घंटे का ही टाइम दिया जाता है, उसके बाद फिर लिंक को डीएक्टिवेट कर दिया जाता है। तो वो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, इसीलिए चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो वो आपका जो है आ रहा होगा बारह के बाद लगभग चौदह को या फिर पंद्रह तारीख को, ये दोनों चीजें आ जाएगा। उसके बाद फिर दो दिन का टाइम दिया जाता है Answer Key को चैलेंज करने का। अगर जो लगता है कि कोई क्वेश्चन गलत आंसर दिया हुआ था, गलत एनटीए की तरफ से, तो उसको आप चैलेंज कर सकते हो। तो यानी कि मान के चलो सोलह तारीख तक, सत्रह तारीख तक Answer Key चैलेंज करने का टाइम दिया जाएगा। एंड उसके बाद फिर दो से तीन दिनों के बाद लगभग बीस तारीख तक जो है आप सभी का final Answer Key रिलीज होता है। जिस दिन आपका final Answer Key रिलीज होता है उसी दिन आप सभी का फाइनली जो है result भी जो है डिक्लेयर कर दिया जाता है। एंड Result डेट की बात करें तो आपका मैक्सिमम चांसेस है कि आपका पच्चीस तारीख को ऑफिशियली डेट दिया गया है, लेकिन वो जो पच्चीस तारीख का डेट दिया गया है ना, वो इसलिए दिया गया है कि आपका एग्जाम का डेट कितना एक तारीख से पंद्रह अप्रैल के बीच में दिया गया था, लेकिन पंद्रह अप्रैल से तीन दिन पहले बारह अप्रैल को ही आप सभी का एग्जाम लास्ट एग्जाम है।
है ना। तो मैक्सिमम चांसेस है कि 25 जो डेट दिया गया उससे 3 दिन पहले आपका 22 तारीख तक ही, जैसे कि मैंने बताया 21 तारीख को जैसे ही आपका final answer key आएगा उसके जस्ट अगले दिन ही या फिर सेम डे भी आप सभी का रिजल्ट आ जाता है ना। तो 22 तारीख को मैक्सिमम चांसेस है कि आप सभी का रिजल्ट आ जाएगा, है ना। अब बात करते हैं Bonus Marks के बारे में कि भैया Bonus Marks किस स्टूडेंट को मिलेगा। तो देखो यार, एक होता है जो कि Bonus Marks रहता है जो कि सभी स्टूडेंट को मिलता है, चाहे आपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है या फिर नहीं अटेम्प्ट किया है। एक क्वेश्चन होता है जिसे कि आपको एरर के कैटेगरी में रख दिया जाता है ना, कि नहीं नहीं ये क्वेश्चन तो जो है एरर के कैटेगरी में रख दिया गया। तो बोनस वैसे क्वेश्चन को कहा जाता है जिसमें कि मान के चलो एनटीए ने जो क्वेश्चन दिया हुआ था उस क्वेश्चन में कुछ ना कुछ गड़बड़ी दिया हुआ था, या फिर डेटा पूरा फु-, अ, फुल डेटा नहीं दिया हुआ था, यानी कि उस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए जो जो डेटा रिक्वायर्ड होना चाहिए था वो नहीं दिया हुआ था, है ना। तो वो इस, उस, उस क्वेश्चन को कौन से स्टूडेंट सोल्व कर पाएंगे, है ना। या फिर आपका क्वेश्चन तो सही सही दिया हुआ था लेकिन आंसर में चार ऑप्शन में कोई भी सही आंसर दिया हुआ ही नहीं था, है ना। तो उस क्वेश्चन को भी एज ए Bonus Marks में प्लस फोर मार्क्स दिया जाता है। बाकी एरर का कौन से क्वेश्चन रखा जाता है, जैसे कि क्वेश्चन में, अ, जैसे प्रोविजनल Answer Key में आपका क्वेश्चन का आंसर, अ, एनटीए की तरफ से रॉन्ग दिया जाएगा, लेकिन final answer key में आपका करेक्ट दिया जाएगा, यानी कि करेक्ट आंसर शीट दिया जाएगा कि आंसर आप, आपका ए, जैसे कि मान के चलो आपका प्रोविजनल Answer Key में आपका ए ऑप्शन दिया हुआ था एनटीए की तरफ से, लेकिन final answer key में देगा कि नहीं नहीं ए नहीं था, बी आंसर था, एंड आपने लेकिन सच में आपने बी ऑप्शन को सिलेक्ट करा हुआ था, तब इस क्वेश्चन को एरर कैटेगरी में रख करके आपको वैसे स्टूडेंट को ही प्लस फोर मार्क्स दिया जाता है जो कि उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं, है ना। बाकी बहुत सारे बहुत सारे क्वेश्चन को ड्रॉप भी कर दिया जाता है। तो इस तरीके से आपका Bonus Marks मिल रहा होता है। एंड आपको फाइनल Result डेट के बारे में सारी चीजें मैंने डिस्कस कर लिया। आप सभी का यार सबसे बिगेस्ट यही कि आप सभी लोग जितना जल्द से जल्द हो सके उसका इस काउंसलिंग गाइडेंस में इनरोल कर जाना, ताकि आपको अच्छे से चॉइस फिलिंग में करवा सकूं, अच्छे से चॉइस फिलिंग पीडीएफ में सेंड करूंगा, कौन से कॉलेज को किस नंबर पे रखना है, है ना, कौन से एनआईटी को कहां पे चॉइस फिलिंग में डालना है, ताकि आपके रैंक के बेसिस पे जो सबसे टॉप से टॉप कॉलेज हो, जो सबसे टॉप से टॉप ब्रांच हो, वो आपको अलॉटमेंट हो सके। सो चलो फाइनली इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। थैंक्स सो मच एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, love you all, thanks so much.